Hello everyone, today we will discuss about unit cell and types of unit cell. Last video में हमने discuss किया था crystal lattice क्या होता है Crystal lattice को detail में हमने discuss किया था with structure तो आज हम discuss करेंगे कि unit cell क्या होता है detail में और उसके कितने types होते हैं और कौन कौन से types होते हैं यह सारी चीज़ें आज हम discuss करने वाले हैं तो चलिए start करते हैं First of all हम समस्ते हैं unit cell क्या होता है तो देखे unit cell को हम समस्ते हैं एक example से Unit cell का मतलब यह होता है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो बार बार रिपीट होकर के एक बड़ी चीज़ का निर्माड कर रही है तो वो छोटी चीज जो बार-बार repeat होकर के एक बड़ी चीज बना रही है तो वो छोटी चीज क्या पोलीश आएगी unit cell पोलीश आएगी पर इग्जामपिल घर अगर हम बात करें घर की तो घर कितना बड़ा होता है ठीक है तो घर का अगर हम छोटी सी चीज देखें कि घर किसे मिलकर के बना है तो वो छोटी सी चीज क्या है इंट, ठीके इंट से मिल करकर घर बना होता है pent बार बार रिपीट होती है repeat और यरेपीट होती हैं और क्या बना देती है ? बड़ा घर येए बड़ा room बढ़ा बार रिपीट होकर एक बड़े से घर का निर्माट कर देती है तो वहांपर वह जो 8 क्या है, unit cell है तो यूनिट सेल क्या होती है, यूनिट सेल एक smallest portion होता है crystal lattice का, जैसे अगर हम बात करें घर की, तो घर क्या है, घर एक माल लेते हैं कि घर क्या है crystal lattice है, और इंट क्या है, उसके छोटे छोटे particle है, small portion है, ठीक है, तो इंट क्या है, बार बार इंटें repeat हो रहे हैं, बार बार इ तो वहां पर वो जो इंट है वो क्या है वो एक यूनिट सेल है तो यूनिट सेल कहने का मतलब यह है कि यूनिट सेल क्या होती है कि सी भी क्रिस्टल लैटिस का smallest portion जो बार बार रिपीट होकर के crystal lattice को बना रहा है उसको बोला जाता है unit cell जैसे कि घर में बार बार क्या रिपीट होता है इंटें रिपीट होती है इंटें बार बार रिपीट होती है लेकिन हर एक इंट कैसी होती है सेम साइज की होती है एक जैसी होती है वही इंटें बार बार लिपीट होती है लिपीट हो हो करके क्या बना देती है एक बड़ा सा घर बना देती है तो उन में से अगर हम एक हींट की बात करें तो वह एक हींट क्या बोली चाहेगी वहां पर यूनिट सेल क्लियर हो गया है त kristal lattice का smallest portion है यानि यूणिट सेल सेल आपस में dokładнее जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ कि क्या बना लेती है एक crystal lattice को बना लेती है तो अगर crystal lattice को अगर हम देखें तो crystal lattice कैसे बनता है unit cell के repeatation से unit cell बहुते है同時 repeat होती है और crystal lattice बन जाता है यहां पर कलेर होके unit cell क्या है crystal lattice का smallest portion को unit cell बोलते हैं जो कि बार बाल repeat होती है repeat क्या बनादेती है एक entire lattice क्रिस्टल lattice का निर्माण कर देती है अब मैं आपको स्ट्रक्चर के हद से समझाने के कुशिश करती हूँ यह देखिए आप इस स्ट्रक्टर को देख पा रहे हैं यहां पर देखिए यह क्या है यह इस तरीके के बॉक्स आपको दिख रहे हैं यह एक बॉक्स चोगी कलर है जिसमें कलर हो रहा है रैड कलर का तो यह बॉक्स आप देख पा रहे हैं तो इसी तरीके के बॉक्स इसमें बहुत सारे box आपस में चुड़े हुए हैं और बहुत सारे box जुड़ करके क्या बना रहे हैं एक crystal lattice का दिर्माड कर रहें तो अब कर जो crystal lattice बन रहा है वह बहुत सारे box यहां पर box-type का बना हुँ इस type के बहुत सारे box से मिल करके बना है एसी type के same साइज में बॉक्स जुड़े हुए है और एक क्रिस्टल लेटिस बन रहा है तो इन सभी बॉक्स में से अगर हम किसी एक बॉक्स की बात करें तो वो क्या है वो यूनिट सेल है यह क्या है यहां पर यह इतना पार्ट यह जो डाइग्राम बना हुआ है यह क्या है यह रिपीट होती है रिपीट हो करके क्या बना लेती है क्रिस्टल लैटिस को बना लेती है तो वही एक चोटी सी चीज जो बार बार रिपीट हो करके एक लैटिस को बना रही है उस चोटी सी चीज को क्या बोलेंगे क्रिस्टल लैटिस को बोलेंगे ठीक है जो की क्रिस्टल लै तो types of unit cell में हम first जो type है वो discuss करेंगे simple and primitive unit cell क्या होती है यानि simple और primitive दोनों एक ही unit cell के नाम है simple unit cell को ही primitive unit cell बोते हैं तो simple और primitive unit cell क्या होती है when constituent particles are present only on the corner position of a unit cell it is called simple or primitive unit cell देखे इसका मतलब यह है कि यह है unit cell तो यह unit cell कैसी है कि मैंने अभी आपको एक diagram दिखा था जिसमें छोटे-छोटे से box दिख रहे थे आपको इस तरीके के box दिख रहे थे तो उन boxes में से बहुत सारे box से उन boxes में से एक box को उन्हें निकाला तो वो क्या है unit cell यहां पर आप इस figure में देख पार है कि यहां पर यह जो constituent particle है देखे लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ डिसकस किया थे constituent particles क्या होते हैं तो atoms molecules और ions हो सकते हैं constituent particle की जगे पर यहां पर क्या है यह जो constituent particle है ठीक है यह constituent particle simple unit cell में सिर्फ corner पर ही present होते हैं तो यह जो unit cell है unit cell के corner पर जब भी constituent particle होंगे वो simple unit cell होगी यानि simple runners cell सिर्फ और सिर्फ corner पर होते हैं कॉर्ण के अलाबा किसी भी जगष आपको constituent particles देखने को नहीं मिलेंगे ऐसी unit cell जिसमें constituent particle सिर्फ और सिर्फ corners पर present होते है उसको simple या फिर primitive unit cell बोलते हैं देखिए, अम मैं आपको बताऊंगे कि यह जो simple और primitive unit cell होती है इसको calculate कैसे करते हैं चीक है, तो देखिए, सबसे पहले इसमें number of particles per unit cell कैसे calculate करेंगे तो इसके लिए यहाँ पर यह formula दे रखा है 8 into 1 by 8 देखिए, इसको मैं समझाते हूं 8 into 1 by 8 क्या है देखिए, यहाँ पर corner है 8 यहाँ पर कितने corners है, 8 corners है और एक जो corner है, उसके पास atom का 1 by 8 पार्ट आ रहा है, देखिए, confusion तो होगा आपको, but don't worry, मैं आपको clear कर देती हूं, देखिए, सबसे पहले मैं एक और इसके उपर रख देती हूं देखिए, ऐसे समझे, देखिए जैसे एक है room यह है room यह एक room है, यह एक room है ठीक है, यहाँ तक clear होगा, यह क्या है यह एक room है यह है एक room अब इस room के उपर, एक और देखिए, यह room है, तो इसकी भी एक दिवार इथा ऊगए एक दिवार इदर होगी. इतने रूम हो गई हैं? छार रूम हो गई हैं? यहां पर हम एक एक आटम रख देते हैं. यह चार रूम हैं और एक आटम इनके उपर रखते हैं. अब क्या करेंगे? अब इसके second floor को त्यार किया जाएगा मतलब इसके उपर और seem to same बनाएंगे तो एक दीवार फिर से यहां आ जाएगी मतलब इसके उपर एक और building बनाएंगे तो यह कितना हो जाएगा second floor हो जाएगा इसका तो कितने room होगे चार room तो नीचे वाले floor पर होगे और चार room उपर वाले floor पर होगे तो कुल में लागे total rooms कितने होगे 8 rooms होगे total तो 4 rooms यह जो नीचे है और 4 rooms वो जो building के उपर है तो यहां पर atom कितना है सिर्फ यानि कि 4 rooms उपर वाले और 4 rooms नीचे वाले लेकिन atom कितना है सिर्फ एक atom है उनके बीच में तो अगर हम इस atom को divide करेंगे तो कैसे divide होगा देखिए यह जो atom है बीच में सबसे पहले इसको half काटेंगे ऐसे अगर बीच में से इसको cut करते हैं तो half तो नीचे वाले 4 जो room है उनके पास आजाएगा atom और half उपर वाले 4 के पास ऐसे समझे कि यह है लड़ू देखिए इसको ऐसे समझे कि एक लड़ू है एक लड़ू है और आठ कमरे है आठ कमरे कैसे है चार कमरे नीचे है नीचे वाले फ्लोर पर और चार कमरे उपर वाले फ्लोर पर है तो एक लड़ू है आठ रूम है और हर एक के रूम में एक इंसान रहता है यानि एक पर्सन हार एक रूम में रह पाए तो कुल मिला के कितने पर्सन हुए एट पर्सन हुए बिकस एट रूम है तो एट पर्सन हो गए और लड्डू कितना है सिर्फ एक लड्डू है तो अब एक लड्डू में से आठो लोग आपस में बाटेंगे तो कितना कितना पार अगर हम एकोर्णर चेहर में एकinku कितना पाै। रहा है — उसके शीहर में लडू का कितना पाँर रहा है तो फैसं कि इतना पार्णरी से वस्के रहा है B नहुन की आ तो पार्ण इपाल में इंड गई मिन कर सक वक्लेते हिसे सवेबुपली में कि खु Armstrong 2021 अगर हम one corner की बात करें तो one corner के share में जो एक atom है उसका कितना part आएगा एक atom है तो जाहर सी वात है बन वाई 8 पार्ट आएगा तो 8 x 1y8 यानि atoms जो corner है वो कितने हैं? Corner है 8 और one corner के share में atom का 1y8 पार्ट आ रहा है तो 8 into 1 by 8 is equals to 1 atom यहां से यह कट हो जागा तो कितना atom है 1 तो अगर हम simple और primitive unit cell की बात करें तो simple और primitive unit cell में जो number of particles per unit cell है यानि कि per unit cell कितने number of particles हैं तो कितने हैं एक atom है अगर नहीं हुआ है तो फिर से इसी चीज़ को repeat करके देखिए अब हम आगे का समझते हैं देखिए second समझते हैं हम face centered unit cell इससे पहले हमने discuss कर दिया simple और primitive unit cell देखिए face centered unit cell में यहां पर यह जो आप cube देख रहे हैं यह जो आप diagram देख रहे हैं यहां आप देख सकते हैं कि corners पर constituent particles present हैं लेकिन इसके अलाबा भी आप देख पा रहे हैं यहां पर कुछ constituent particles और हैं यह कहां पर present हैं देखिए अगर हम इस cube की बात करें तो इसमें कितने phases हैं फेज़ अगर आप अपने room के phases को count करेंगे तो आप अपने room में देख सकते हैं कितने phases हैं six phases होते हैं तो आप मुन्हात कौइए चलीए तो ही जो क्यूब है इसमें शिक्सफेस है देखिए खाव इन एक ञीर वाला उगया इतनाग चारे के बाद पीछे वाला हो पांच और आगय वाल एक चे तो कहने का यहां पर चनके इसे और आप फेसे पूर्टोंड्ट और ये इचे और फेसल नहीं होंगे लेकिन कर्न आपश्क अलावा भी सभी phases के center में एक एक particle present होगा यहां तक यह चीज़ा आप clear कर लीजिए कि सभी phases के जो center हैं उनमें एक एक particle present होगा तो यहां पर कितने कुल मिला कि अब इसको calculate कैसे करेंगे यह तो चीज़ clear हो गई यहां पर definition clear हो गया और structure भी clear हो गया क्या clear हो गया कि यहां पर यह जो structure है जो face centered unit cell होती है उस unit cell में corner पर तो constituent particle मिलते ही मिलते हैं उसके अलाबा जो phases होती है सभी phases के center part में सभी phases के बीच में एक particle और मिलेगा clear ना तक देखिए अब calculate कैसे करेंगे तो सबसे पहले तो हम यहां के जो corners है उनको calculate कर लेते हैं तो corners को तो हम simple और primitive unit cell में भी calculate कर चुके हैं तो मुझे लगता है वह आपको clear है तो 8 into 1 y 8 is equals to 1 atom इसको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है अभी आपको क्यूंकि मैंने अभी आपको बताया था कि किस तरीके से 8 है फिर से चली repeat कर देती हूँ आपको revision हो जाएका दीखिए 8 तो corner है 8 corner है और एक corner के पास atom का कितना part रहे है यानि 8 corner है और atom कितना है 1 one atom है, eight corners है one atom है, eight corners है आप एक corner की बात करें यानि one corner की बात करें तो one corner के पास उस one atom का कितना part आएगा तो one atom को जाहिर सी बात है eight equal part में divide किया जाएगा क्योंकि eight corners है तो सभी corners कहेंगे हमें भी चाहिए atom हमें भी चाहिए atom सभी corners अपना अपना लड्डू मागेंगे तो सभी को जब लड्डू को distribute किया जाएगा तो equal part में उसके eight part किये जाएगे तो एक corner के पास उस लड्डू को कितना part आएगा तो one white part उसके पास आजाएगा तो कुल मिला के कितना आएगा जब इसको cut करेंगे तो one atom यहाँ पर निकल के आएगा one atom हो गया number of particle per unit cell कितना हुए यहाँ पर अभी तक one हुआ है और यह किसका है यह simple or primitive unit cell का लेकिन यहाँ पर face centered unit cell की बात हो रही है तो सिर्फ corner वाले atom से मतलब नहीं है यहाँ पर face के atoms को भी हमें calculate करना पड़ेगा तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताए कि यह जो cube है इसमें कितनी phases है six phase है अगर आप जिस भी room में बैठ करके यह video देख रहा है एक वो दीवार जिस पर आपका bed रखा हुआ है ठीक है पाच भी हो गई और एक आपके उपर वाली जिस पर आपका fan चल रहा है तो कितनी हो गई छे हो गई है तो six phases हो गई six phases के बीच में क्या मिलेगा आपको एक लड़ू मिलेगा एक phase हर एक phase के center में एक लड़ू मिलेगा ठीक है आप इसको लड़ू से याद रख सकते हैं अब देखिए six phases हैं आप अपने रूम में count कर लीजिए कितनी phases है six ही होंगी six phases है और हर एक phase के center में आपको एक atom यानि की constituent particle मिलेगा आप देखिए इसको कैसे समझेंगे आप देखिए इसको ऐसे समझते हैं ये आपके घर की चार दिवारें मतलब आपके कमरे की चार दिवारें और एक उपर वाली एक नीचे वाली कितनी हो जाएंगी छे हो जाएंगी ना ठीके छे हाँ six phases हो गए अब एक चीज ऐसे समझेए कि ये आपके घर की एक दिवार है और ये दिवार के बीच में एक लड़ू है तो ये तो आपका कमरा है और ये आपके बरावर वाले का कमरा है क्योंकि दोनों लोग साथ में रह रहा है तो बरावर में भी एक कमरा है तो उसमें भी कोई ना कोई अविजली रहता ही होगा तो ये बरावर वाले का कमरा है और ये आपका कमरा है अब वो दिवार के बीचों बीच एक लड़ू रखा है ठीक है यानि कि अगर हम बात करें तो एक फेज के सेंटर में एक एटम है एक molecule लेकाईन या फिर एक constituent particle है तो जब एक लड़ू है एक फेज के बीच में और आदा लड़ू आपके शेर में आ रहा है आदा आपके बरावर वाले के शेर में आ रहा है तो आदा वो तो लेगा ऐसे थोड़ी होगा कि आप पूरा लड़ू ठाक ये अकले खाएंगे कैसे खाईएंगे वो उसके शेर का भी ये लड़ू तो क्या होगा ये जो आपका लड़ू है Isaiah या आदा तो आपके शेर में आ रहा है आदा अपके पड़ोशी के शेर में आपका जो neighbor है उसके share में आ रहा है कैसे क्योंकि जो दिवार है जो phase है उसके बिलकुल बीच में जो लड़ू है वो दोनों के हिसे में आएगा बरावर वाले के में भी और आपके में भी तो एक लड़ू के कितने part हो जाएंगे जाहिर सी बात है अगर इस लड़ू के अगर म वह लेंगे दोनों का share आएगा इसमें तो इस लड़ू का कितना part आपके पास आएगा कितना इसके पास जाहे गा तो वन वाइट घू पारट आपके पास आएगा वन वाइट यू पास कोल मिलाके शिक्स तो it three phases है्फ सिक्स फेजड़े है और हर एक फेज में जो center है उसमे एक constituent particle है six phases है और एक इंसान के पास यानि एक इंसान के पास वो जो atom है वो जो लड़ू है उसका कितना part आएगा one by two part आएगा देखिए यहां फर फिर से देखिए six phases है six phases है और अगर हम एक phase की बात करें तो six phases है और six phases के बीच में हर एक phase के बीच में क्या है एक atom है तो एक उसका part जो है वो बरावर वाले के पास चाहेगा और उसका दूसरा part बरावर वाले के पास चाहेगा दोनों आपस में डिवाइड कर लेंगे तो बनवाई two part बट चाहेगा तो six phase है और बात करें एक इंसान के पास कितना part आएगा उस लड़ू का तो बनवाई two part आएगा य एटम को सब्सक्राइब करिए यहां पर लड्डू है और बरावर वाला भी रूम है फिर खुद से सोचिए कि हाँ इसका पार्ट बनवाई टू आएगा कि नहीं आएगा इसको कट करेंगे तो हो जाएगा तो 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 टोटल नंबर ओफ एटम्स पर यूनिट सेल यहां पर कि फेस सेंटर में फोर एटम्स होते हैं सिंपल और प्रिमिटिव सेल में वान एटम होता है पर यूनिट सेल के बाद बात करते हैं थर्ड टाइप की थर्ड टाइप है बोडी सेंटर यूनिट सेल क्या होता है बहुत ही सिंपल बोडी सेंटर यानि की बोडी के सेंटर में एक constituent particle मिलेगा ही मिलेगा देखिए in which the particles are present at the corners as well as at the center of the unit cell देखिए बहुत ही simple तरीक से समझाती हूँ आपको आप बैठे हैं रूम में आप रूम में ही बैठे होंगे कहीं से भी बैठ के देख रहे होंगे रूम ही होगा तो आप देख रहे हैं रूम में बैठ करके यह वीडियो आप जिस रूम में बैठे हैं उसमें कितने phases है उसमें phases है six जैसा कि मैंने अभी आपको बताए था और उस रूम के corners को भी count कर लीजिए गर ज़रा उस room के corners कितने होंगे eight corners होंगे eight corners होंगे और उसमें six phases होंगे आप देखिए उसका जो center की अगर हम बात करें तो room के बीच में बिल्कुल room के बीच में आपको क्या डालना है अपने bed को डाल देना है room के बिल्कुल बीच में अगर आप bed को डालेंगे तो क्या उस bed पे किसी बरावर बाले किसी neighbor का हक होगा नहीं होगा ना क्योंकि वो किसी wall पर तो नहीं है जैसे separate जैसे wall होती है तो क्या होता है कि एक ही wall share में होती है दूसरे neighbor के भी और हमारी भी तो वैसा तो नहीं है क्योंकि जो bed है वो आपके बिल्कुल room के बीच में है तो उस room पे सिर्फ और सिर्फ आपका हक है वो room कोई neighbor नहीं ले सकता यानि उसको share कोई करी नहीं सकता कैसे कर लेगा share आपके room में just बीच में जो bed पढ़ा है वो सिर्फ आपका रहेगा क्योंकि वो किसी बॉल पर तो है नहीं है कि बरावर वाले को भी share देना पड़ेगा क्योंकि उसकी भी share की ball है वो ऐसा किसी भी दिवार पर तो नहीं है ना बैड के आप किसी भी दिवार पर आपने बैड रख दिया तो अब बरावर वाला जो आपका neighbor है वो आकर बोलेगा कि यह जो बैड है वो इस दिवार पर रखा है और यह दिवार तो आधी मेरी भी और आधी तुमारी भी तो बैड के दो पार्ट कर लो फड़ाफर से आदा मुझे जे दो बैड आदा तुम ले लो ऐसा नहीं होने वाला है क्योंकि जो बैड है वो कहां है वो सिर्फ आपके रूम के बीच में पड़ा है तो उस पर सिर्फ और सिर्फ आपका हक है कहने का मतलब यह है कि बॉडी सेंटर्ड यूनिट पार्टिकल और होता है जैसे कि आपका बैड ठीक है अब देखिए अब जो बैड है वो एक है यानि पार्टिकल जो बॉडी के सेंटर में एक अब उसको कोई शेयर नहीं करेगा कोई शेयर नहीं करेगा तो वो अकेला आपके पास रहेगा तो जो सेंटर में है वो वन आपका ही है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले corner को आप calculate कर लेंगे तो वही same one atom आ जाएगा उसके बाद body की center में एक है और वो किसी की share का नहीं तो one into one हो जाएगा तो total number of atoms per unit cell यहाँ पर two हो जाएगे clear हो गया आगे बात करते हैं and centered unit cell की देखें आगे हम समझते हैं and centered unit cell यह four type है unit cell का type number four है and centered unit cell इसमें क्या होता है इसमें जो particles हैं वो corners पर तो present होते ही हैं सभी corners पर particles present होंगे उसके अलाबा corners के अलाबा two opposite phases पर present होंगे आप जिस room में बैठे हैं वहाँ एक wall और फिर उसके just opposite दूसरी ball को देखें यानि अपनी just यानि जिस सरफ आप face करके बैठे हैं एक तो वह वाली ball को देखें और एक आप अपनी back side की ball को देखें वो दोनों क्या हैं एक दूसरे के just opposite हैं तो उन दोनों walls पर दो लड्डू लड्डू रखे हैं तो उन दोनों walls पर जो दो लड्डू रखे हैं उनको कौन कर शेर करेगा आप और आदा लड्डू किसका होगा आपके पड़ासी का यानि जिसके भी शेर में वो दिवार आ रही होगी उसका होगया आदा लड्डू आदा लड्डू आपका होगया तो दो जो atoms हैं जो दो constituent particle हैं वो opposite जो phases हैं उनके बीच में मिलेंगे corners पर तो मिलेंगे ही मिलेंगे end-centered unit cell में corners के अलाबा जो opposite phases हैं उनके बीच में भी आपको constituent particle देखने को मिलेंगे यानि दो constituent particle और देखने को मिलेंगे वो भी opposite phases पर अब opposite phases पर देखने को मिलेंगे तो two तो atom वाला तो आप calculate कर लेंगे eight corners है और one y eight part per corner आ रहा है atom का तो one atom यहाँ पर calculate कर लिया अब देखिए two phases है two opposite phases है और one phase पर यानि two opposite phases है और उसको share करके देखेंगे तो half तो आपके पास आचाएगा और half आपके बरावर वाल के पास जाएगा तो बनवाई two part share में आएगा तो यहाँ से आजाएगा one atom तो जो end centered unit cell होती है उसमें total number of atoms per unit cell two होते हैं यह आपको अच्छे से clear हो गया होगा I hope अगर नहीं हुआ है तो आप मुझे comment करके बताईएगा मैं फिर से कोशिश करूँगी कि आपको यह अच्छे से clear हो जाए and thanks for watching this video